नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। और काफ़ी अच्छा लग रहा है मुझे ये देख करके कि आप मुझसे अब तक जुड़े हैं और आगे भी मैं इतनी एफर्ट ज़रूर लगाऊंगी कि मैं आप सबको अपना परिवार और साथ हमेशा आगे लेके चलूँ। तो आशा करती हूँ कि आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा होगा और कृपया करके जिन्होंने भी अभी वेल अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर दें। और पिछले दिनों हमने ईसोफेगस के सारे पार्ट कर चुके थे और stomach के भी पार्ट वन हो चुकी है जिसमें artery, blood supply और लिम्फेटिक ड्रेनेज है। और आज हम शुरू करते हैं stomach part-2 से। इसमें हम बताएंगे कि सबसे पहला डिजीज़ है कंसला डिजीज़ है infantile hyper infantile pyloric stenosis. तो आइए देखिए, पहली बात तो इन्फेंटाइल pyloric stenosis से कुछ समझ में आ रहा है, जाना पहचाना लग रहा है, नहीं लग रहा होगा बहुतों को। तो चलिए हम इसका जानते हैं दूसरा नाम क्या है, congenital hypertrophic pyloric stenosis. सबसे पहले कभी भी medical में आपको पढ़ाई करना है तो शब्दों के साथ खेलना होगा, शब्दों के साथ खेलना होगा। तो हम शब्दों के साथ कैसे खेल सकते हैं? तो स्टेनोसिस मतलब कोई जगह अगर इतना है, मतलब इतना जगह से मेरा कोई चीज़ पास हो सकता है, तो वो स्टेनोसिस के कारण, वो स्टेनोसिस के कारण इतना हो रहा है, मतलब वो जगह नैरो हो रहा है, narrowing of some, some obstruction हो रहा है। पाइलोरिक मतलब हम stomach में पढ़े थे, क्या पढ़े थे stomach में? हम stomach में पढ़े थे कि, stomach में पढ़े थे कि पाइलोरस वाला रीजन होता है, यहाँ पे पाइलोरस रीजन है। हाइपरट्रॉफी मतलब यहाँ पे हाइपरट्रॉफी हो रहा है। अच्छा, मतलब जो पाइलोरस का पार्ट है वो नैरो होके हाइपरट्रॉफी हो रहा है। जी हाँ, वही हो रहा है। कंजेनाइटल मतलब बाय बर्थ। तो मतलब अगर कोई क्लिनिकल फीचर पूछेगा तो हम बोलेंगे कि जो स्टेनोसिस है, रुकावट है पाइलोरस में, वो बाय बर्थ से है। जी हाँ, ऐसे ही कहेंगे। तो मतलब अगर क्लिनिकल फीचर्स में अगर पूछेगा तो बच्चा बाय मदर्स वूम कहेंगे कि मदर के पेट से ही वो ऐसा है। लेकिन आपको पा-, मालूम होना चाहिए इन्फेंटाइल congenital रियलिटी में कैसा होता है, ठीक है। ये तो हमारा सोच था, रियलिटी देख लेते हैं। इन्फेंटाइल मतलब, इन्फेंटाइल मतलब जब वो बच्चा रहता है, इन्फेंट रहता है, अच्छा इन्फेंट रहता है। और पाइलोरस मतलब पाइलोरस में स्टेनोसिस हो रहा है। चलो पाइलोरस स्टेनोसिस तो है, इन्फेंटाइल है क्या देखते हैं। Hypertrophic of pyloric sphincter at birth, at birth ये याद रखिए, leading to gastric outlet obstruction. Where is the clinical feature? 4 week to 8 week. अच्छा, मतलब 4 हफ्ते से लेकर 8 हफ्ते तक हमको ये देखने को मिलेगा। इसका मतलब ये कंजेनाइटल तो नहीं हुआ। तो इसका अच्छा नाम क्या दिया गया है? Infantile pyloric stenosis. देखिए बायोलॉजी में जितने भी चैप्टर्स होंगे सभी कुछ नाम पे डिपेंड है कि उसका नाम कैसा है। तो जैसे कि कंजेनाइटल को हम लोग अगर इनफेंटाइल pyloric stenosis कह कहेंगे और इससे अगर हम लोग अपना कॉन्सेप्ट बिल्डअप करेंगे तो एग्जाम के वक्त ही हमारे लिए बहुत ही अच्छा होगा। ठीक है, देखिए एग्जाम में ऑलरेडी नाइनटीन सब्जेक्ट का प्रेशर रहता है और हम कितना ही याद रखेंगे, तो कोशिश करें कि सारे सब्जेक्ट्स उसके नाम से याद रखें। जैसे कि अगर हम कंजेनाइटल पढ़ेंगे तो क्लिनिकल फीचर में बाय बर्थ लगा देंगे, लेकिन अगर इनफेंटाइल पढ़ेंगे तो समझ में आएगा। अच्छा, चार से आठ। Mother claims child has non bilious vomiting with curdled milk feeds over. अब देखिए हमको पता है कि ये हमारा stomach है, ये हमारा stomach है, यहाँ पे एसिड होता है। अब यहाँ पे समझ लीजिए कर्ड आ रहा है, तो कर्ड और एसिड के साथ मिल करके वो क्या फट जाएगा, दूध फट जाएगा। जो बच्चा दूध, जो बच्चा जो दूध पी रहा है तो वो फट जाएगा, ठीक है। तो जब वो फट जाएगा तो कर्डल्ड मिल्क उसको कहेंगे। आफ्टर, जिसके बाद माँ आपके पास आएगी, बच्चा चार पाँच महीना का बच्चा होगा और फिर बोलेगी कि और कि वो वॉमिटिंग करता है और वॉमिटिंग में कोई भी स्मेल टाइप नहीं होगा, क्योंकि आपको पता होना चाहिए जैसे कि ये stomach है और ये ड्यूडेनम वाला पार्ट मेरा जा रहा है, डी वन डी टू, यहीं पे डी वन डी टू के पास ही मेरा बाइल डक्ट होता है, मेरे बाइल डक्ट होते हैं, तो बाइल यहाँ पे आके मिलता है, बाइल ड्यूडेनम के सेकेंड पार्ट में आके मिलता है, stomach में नहीं मिलता है बाइल। तो जो भी खाना stomach में रहकर और बच्चा stomach से ही निगल दे रहा है, मतलब उसको वॉमिटिंग कर दे रहा है, तो उसको नॉन बीलियस वॉमिटिंग कहते हैं। क्यों नॉन बीलियस कहते हैं? क्योंकि अभी तक ये ड्यूडेनम में नहीं गया है, ठीक है, नॉन बीलियस कहते हैं उसे। तो फिर यहाँ पे क्या है, ऑन एग्जामिनेशन, ऑन एग्जामिनेशन में क्या होगा, ड्यूरिंग फीड माँ बोलती है कि जब भी मेरा बच्चा दूध पीता है तो stomach जो है हमारे लेफ्ट साइड में होते हैं, यहाँ पे stomach होते हैं, देखिए stomach यहाँ पे होगा। जब भी बच्चा मेरा दूध पीता है तो एक पेरिस्टाल्टिक वेव सीन होता है एब्डोमेन में, और जैसे ही वोमिट कर देगा, जब उसका पेट खाली रहता है तो एक मांस दिखता है, क्योंकि पाइलोरस में मांस होता है ना, है ना, पाइलोरस में मांस होता है। जैसे कि ये stomach है, ये पाइलोरस है, इसमें मांस होता है। तो जब भी बच्चा खाली पेट रहता है तो एक पाइलोरस पैल्पेबल मांस होता है एपिगैस्ट्रियम या फिर राइट हाइपोकॉन्ड्रियम की तरफ, ठीक है। Dehydration may be present due to repeated vomiting, मतलब बच्चा को डिहाइड्रेशन भी हो जाता है उसको रिपीटेड वॉमिटिंग होते होते। इन्वेस्टिगेशन क्या करेंगे, इलेक्ट्रोलाइट डिसबैलेंस करेंगे। अब एक बात आपको कॉन्सेप्ट याद रखना है, ये हमारा stomach है, ये हमारा stomach है, इसमें H plus C L minus है, तो बच्चा जब वॉमिटिंग करता है मतलब बॉडी से H plus निकाल देता है, मतलब H plus बाहर चला जा रहा है, सी एल माइनस भी जा रहा है, तो H plus अगर जाएगा तो मतलब stomach का पीएच क्या हो रहा है, stomach का पीएच कम हो रहा है, ज़्यादा हो रहा है, है ना, stomach का पीएच ज़्यादा हो रहा है, तो इसको बोलेंगे एल्कलोसिस, एल्कलोसिस। क्लोरीन बाहर ज़्यादा जा रहा है तो यहाँ पर बॉडी के अंदर क्या हो रहा है उसके रिस्पेक्ट में हम लोग को बोलना है। जब भी अगर कुछ मैकेनिज्म ऐसा है तो बॉडी के अंदर क्या हो रहा है हम लोग को उसके रिस्पेक्ट में बोलना है। तो बॉडी के अंदर क्या हो रहा है, हाइपोक्लोरस, है ना, और इसका हो गया। अब याद रखिए कि बच्चे के साथ कुछ म्यूकस भी बाहर जाता है। क्या होता है, कुछ म्यूकस भी बाहर जाता है। जब कुछ म्यूकस बाहर जाते हैं हमारे बॉडी से तो उसमें पोटेशियम भी बाहर निकलता है, इसको तो इसको बोलेंगे हाइपोक्लोरस मेटाबॉलिक एसिडोसिस। और इसी में देखिए देखा गया है कि किडनी के रास्ते से H प्लस भी बाहर जा रहा है। तो नॉर्मली तो जब हमारे बॉडी में अल्कालोसिस होता है, जब भी हमारे बॉडी में ज़्यादा अल्कालोसिस मतलब बाइकार्बोनेट बढ़ जाता है, तो किडनी कंपनसेट कैसे करता है, किडनी बाइकार्बोनेट को निकालता है और H प्लस को रीस्टोर करता है। लेकिन इन्फेंटाइल pyloric stenosis में देखा गया है कि ये बाइकार्बोनेट को रीस्टोर करता है और एसिड को बाहर फेंक देता है। तो देखिए क्या लिखा है यहाँ पे, ये लाइन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हर एग्जाम के क्वेश्चन में इसको बार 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 पूछा जाता है। हाइपोकैलेमिक म्यूकस के द्वारा हाइपोक्लोरिक एसिड जो मुंह से निकल रहा है vomiting, metabolic acidosis, paradoxical aciduria due to loss of gastric acid in vomitus. Investigation of choice क्या करेंगे, इन्वेस्टिगेशन ऑफ चॉइस है पाइलोरस, जिसका थिकर होता है four M M long with distended stomach. Barium meal में अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे mushroom pyloric stenosis दिखेगा, mushroom pyloric stenosis दिखेगा। और जब भी कभी मैनेजमेंट का बात आए तो अगर पेशेंट अगर वॉमिटिंग कर रहा है तो सबसे पहले ये याद रखना चाहिए कि जब भी बच्चा वॉमिट करता है ना, बच्चा वॉमिट हो या कोई भी अडल्ट वॉमिट हो, तो सबसे पहला मैनेजमेंट है हमको उसका वॉमिटिंग को उसके उसके वॉमिटिंग के द्वारा जितनी भी इलेक्ट्रोलाइट्स बाहर जा रही हमें उसे रीस्टोर करवाना। तो रीस्टोर कैसे करवाएंगे, उसका इलेक्ट्रोलाइट एबनॉर्मलिटीज़ को ठीक करके, ठीक है। एंडोस्कोपी कर सकते हैं। अब जैसे कि ये पाइलोरस है, ये पाइलोरस है, तो अगर ऐसा भी हो सकता है कि हम एंडोस्कोपी के द्वारा कुछ केमिकल दे करके इसको स्टेनोसिस कम करवा दें। अगर हाइपोट्रोफी लो ग्रेड है तो हम दूसरा स्टेप करेंगे एंडोस्कोपी पाइलोरिक डायलिटेशन। और अगर ये भी पॉसिबल नहीं है तो हम रेस्टेड पाइलोरोमायोटॉमी देंगे, means pyloric serosa and muscle cut along its length till duodenal fornix, only mucosa kept intact, increase pyloric stenosis, ठीक है, ये वाला प्रोसीड्योर कर देंगे। तो आज का मेरा टॉपिक यही था। अब ट्रिक के बिना कैसे मेरा कहानी याद हो सकता है, नहीं हो सकता ना, नहीं हो सकता ना। तो आप एक बात याद रखें, आपने बचपन में वो कहानी सुनी है, Johnny Johnny yes papa, eating sugar no papa, किसने किसने सुनी है? तो आप वापस अपने बचपन में जाइए और इसको याद कीजिए, क्या था, Johnny Johnny yes papa, eating sugar no papa, telling lie no papa, open your mouth, हा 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 हा। तो देखिए जब बच्चा छोटा होता है तो उसके मम्मी पापा कहते हैं ओले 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 ओले, छोटे बच्चे को कहते हैं ना ओला ओलो लो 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 करके। तो जो छोटा बच्चा होता है उसको देखिए यहाँ पे ऑलिव शेप का होता है, तो ऑलिव शेप इसमें होता है, ओले ले ले ऑलिव शेप रहता है। और जो छोटा बच्चा रहता है उसको हमेशा हम लोग टोपी पहना के रखते हैं, तो mushroom शेप याद रखिएगा, ठीक है। और ऐसे ही पढ़ते जाइए खूब मन लगा के और मेरे वीडियो को देखते जाइए। और मेरे वीडियो में मेनली कंटेंट फोकस रहता है कि जितने भी हाई टॉपिक्स या पॉइंट्स रहे मैं उसको कवर करूँ। और आशा करती हूँ कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया रहेगा और मुझसे मेरे लिए प्रार्थना कीजिएगा कि मैं अपने जोश, लगन, मेहनत से आगे बढ़ते जाऊँ। और मैं भगवान से प्रार्थना करूँ कि आप सबका फ्यूचर भी बहुत ही ब्राइट हो। इस मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।